आप देख रहे हैं लाइफ टूड़े नीज आपकी बुलंद आभाज पीएम मोधी द्वारा देश में हो रहे अलब संक्यक समधाय के उत्थान को लेकर की गई बातों पर अलेगल मुस्लिम यूनिवस्टी के छाते संग अद्यक्ष ने तीकी प्रकरिया दी है उन्होंने कहा कि पिछले 5 सालों में सिर्फ गलतियां जो मदू सरकार ने की हैं उन्हें सुधारने का काम उन्हें करना चाहिए जिस प्रकार से लिंचिंग सिद्ध समधाय विशेस के लोगों को निसाना बनाया गया, सुक्षा संस्थानों को निसाना बनाया गया, इस प्रकार कैसे अलप संक्यक समधाय का उत्थान हो पाएगा, उन्होंने कहा कि हमारा देश एक धर्म निर्पेक्ष मुल्क है, अगर अल बिस्पास के तहत अलब संक्यक संदाय को साथ लेकर आगे बढ़ने की बात कही है। जो भी लोगों को पीम मोदी के कदम की सरहना करने के साथ ही उनके बयान का स्वागत करना चाहिए। देश के हर पीम को इसी प्रकार से सोचना वा समझना चाहिए जो बड़ बोले लोग हैं उन पर पीम मोदी लगाम लगाते हैं तो ये हमारे मुल्क के लिए अच्छे और बहतरी खुशाली की बात होगी। अलीगर से बबलू खान की रिपोर्ट। और आप माइनोरिटी इसको बचाने की बात करते हैं। मौलाना अजाद नेशनल फेलोशिप आपने बंद कर दी जो कि मुसल्मानों की बच्छों को मिलती थी, वो पढ़ते थे उससे। राजीव गांदी फेलोशिप जो कि SCST को मिलती थी, आपनो उस पर रोप लगा दी। आप के MPs सिर्फ और सिर्फ माइनोरिटी इस्ट्यूट्स को टार्गेट करते हैं। जो कि अलीगल के सांसाद है हमारे। वो constituency की बात करें। किस तरह से विकास करेंगे ये बात करें। सबको साथ मिलेगे किस तरह चलेंगे वो बात करें। क्या एक इदारे को टार्गेट करना और एक कम्यूनिटी के खिलाफ जहर उगलना क्या यही नरेंदर मोती जी देखते हैं क्या माइनोरिटी से खयाल लखेंगे। लिंचिंग हो रही है। आप काउट के नाम पे लिंचिंग हो रही हैं। यह कहा जा रहा है कि आप गाई को माता नहीं मानेंगे तो आप इस देश में रह सकते। कि तरह note कि सीऊने को पिसांगेरश अरृटी करें। सियासत को ऽाजयदारी दे रहें। पहलें तो आप को कि अगले 5 में राम काशागत मावनें, हूँ कि उनकी कोशिशन से ये बड़ा मैंडेट बीजोपी को मिला और इसके लिए वो काबले मुबारक बाद है जहां तक अलबसंखेकों के और माइनार्टीज की बात है कि उनको विश्वास में लाने की बात उन्होंने कही है और उन्होंने जो उनका एक दारा था सबका सास सबका विकास अब ये कि सबका विश्वास उसमें खासकर अलबसंखेकों की बात उन्होंने कई तो एक बात तो बिलकुल फैक्ट है और सचाई है उन्हों ने ये बात कल सेंटरल हॉल में कही कि 1857 में मुल्क की आजादी में तमाम वर्गों का चाहे वो जिस भी जात का बिरादरी का धर्म का हो उसने कंटिबूर्ट करके अंग्रेजों से लडाई लड़के इस मुल्क को आजाद कराया और आज हम 75 साल आजादी के पहले पाइदान पे हम 75 साल पूरे होने वाले हैं ऐसे में किसी एक वर्ग का अगर पिछड़ा पन रहेगा तो हम यकीनन एक सवालिया निशान होगा मैं समझता हूँ कि ये गोहती अच्छा कदम है और इसकी तारीफ की जानी चाहिए और ये खुशी की बात है कि हमारे मुल्क के वजिर आजम ने इलेक्शन जीतने के बाद ये एक अमदा और प्यारा ऐलान किया और जो हम सब सोचते थे कि सबको लेकर जो साथ चलने की बात है उन्होंने उसमें सबकर साथ सबका विकास के साथ साथ उन्होंने एक नई चीज़ को जोड़ा कि सबका हम विश्वास जीतेंगे